Hello students, good morning. आज हम इस video में जैन धर्म से संबंधित जो जैन धर्म में संसार के छह द्रव्य बताए हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। तो जैन धर्म के बारे में हमने पहले भी काफ़ी कुछ पढ़ लिया है, तो आप उन video को भी देखते रहें। और आज हम संसार जो छह द्रव्यों से बना है जैन धर्म के अकॉर्डिंग, उनको आज हम पढ़ेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स, सबसे पहले तो हम ये जान लेते हैं कि भाई ये जो छह द्रव्य हैं ये होते क्या हैं। तो जैन धर्म में माना गया है कि जैन जैन धर्म में माना गया है कि तीन लोक में कोई भी कार्य छह द्रव्यों के बिना नहीं हो सकता। ठीक है, अर्थात हम कह सकते हैं कि मूलभूत जैन धर्म के छह द्रव्यों से ये लोक बना है। ठीक है ना, ऐसे संसार नहीं बन सकता था, तो छह द्रव्यों को मिलाकर संसार का निर्माण हुआ है, ये जैन धर्म कहता है। तो देखिए हम पढ़ते हैं यहाँ पर, जैन धर्म में भगवान भगवान मतलब यहाँ पर हम कहना चाह रहे हैं कि भाई जैन धर्म में भगवान किसे कहा गया है? जो अरिहंत है। तो अरिहंत क्या होता है? जिसे ज्ञान प्राप्त हो। सिद्ध है, अर्थात सिद्ध वो होती है जो मुक्त आत्माएं, जिनको इस संसार का कोई लोभ नहीं हो। ठीक है, तो इनको जैन धर्म में भगवान माना गया है, अरिहंत और सिद्ध लोगों को। जैन धर्म इस ब्रह्मांड की अभिव्यक्ति निर्माण के लिए जिम्मेदार किसी निर्माता, ईश्वर एवं शक्ति की धारणा को नहीं मानता। जैन धर्म के अनुसार यह संसार छह द्रव्यों से मिलकर बना है और ये संसार हमेशा से था तथा हमेशा रहेगा। ठीक है, तो छह द्रव्य कौन कौन से थे यहाँ पर हम ये जान लेते हैं। छह द्रव्यों में आते हैं जीव, पुद्गल, धर्म, अधर्म, आकाश और काल। ठीक है, ये कई बार परीक्षा में पूछ लेते हैं। तो ये छह द्रव्यों के नाम हैं, इनको आप अच्छे से देखिएगा। संसार के द्रव्यों के दो तत्व हैं। कौन कौन से हैं संसार के द्रव्यों के दो तत्व हैं? तो संसार जिन द्रव्यों से मिलके बना है वो छह हैं, जीव, पुद्गल, धर्म, अधर्म और आकाश तथा काल। इसके अलावा यहाँ पर यह समझने वाली बात है कि दो तत्व, द्रव्यों के भी दो तत्व हैं, द्रव्य भी दो तत्वों में बंटे हुए हैं, वो है आपके जीव और अजीव। अब हम यहाँ पर पहले जीव के बारे में पढ़ेंगे और मैं आपको यहाँ पर यह बताना चाहूँगी कि अजीव में जो बाकी के जो पांच जो बचे हुए हैं, पुद्गल है, धर्म, अधर्म, आकाश और काल, ये अजीव के तत्व हैं। ठीक है, अब देखिए जीव क्या होता है। जीव के बारे में हम सबसे पहले जीव के बारे में पढ़ते हैं। तो जीव को अनंत ज्ञान अनंत ज्ञान, अनंत श्रद्धा, अनंत शांति, अनंत वीर्य तथा पूर्ण माना गया है। ठीक है, तो जीव शब्द से तात्पर्य है वह जीवित या प्राणवान कोई भी हो, मान लो जिसमें जीव हो वही जीव होगा। तो जीव को अनंत, नित्य तथा अनेक इंद्रियों वाला कहा गया है। जीव की समस्त क्रियाएं उसके कर्म के परिणाम स्वरूप हैं, तो जीव को कर्ता व भोक्ता भी माना गया है। ठीक है, तो जैसा कर्म जीव करेगा उसको वैसा ही परिणाम या फल उसको वैसा ही उसका भुगतना भी पड़ेगा, उसका फल उसको मिलके रहेगा। अब देखिए यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगी कि जीव हैं वो दो तरह के होते हैं। जीव को भी दो भागों में बांटा गया है, वो कौन कौन से हैं? मुक्त जीव और बंधन जीव। ठीक है, तो मुक्त जीव कौन सा हो गया? जिसको मोक्ष की प्राप्ति हो, जो सांसारिक भोग विलासों से दूर हो, तथा बंधन, बंधन जीव कौन सा हो गया? जो बंधन युक्त है, जिसको जिसको परिवार से लोभ है भाई कि ये मेरा परिवार है, संसार से, माया मोह से, मतलब जो भगवान को मानना चाहता है लेकिन इन बंधनों से भी वो युक्त है, इन बंधनों से वो बाहर नहीं है, तो वह जीव है वह बंधन ग्रस्त हो गया। अब बंधन है उसको भी दो भागों में बांटा गया है, वो कौन कौन से बंधन है? एक तो है त्रस्त, जिसे गतिमान कहा गया है, गतिमान बंधन, और एक है यथावर जो गतिहीन है। तो त्रस्त, त्रस्त में कौन कौन से आते हैं? जैसे दो से पांच इंद्रियों वाला जो भी जीव है वह त्रस्त गतिमान में आता है, तथा यथावर या गतिहीन जीव कौन सा हो गया? जैसे जल, वायु, वनस्पति और अग्नि। तो इनको अपन क्या बोल सकते हैं? यथावर या गतिहीन बंधन युक्त जीव। तो अपने यहाँ पर जीव जो द्रव्य है उसके बारे में पढ़ा। अब हम पढ़ेंगे अजीव। जो अजीव जो द्रव्य है उसके बारे में हम यहाँ पे पढ़ेंगे। तो अजीव ये तत्व जीवन एवं चेतना विहीन होते हैं, ठीक है ना। तो इनमें जीव जीवन मतलब जीव नहीं होता और चेतना विहीन भी ये होते हैं, तथा इन्हें जड़ और अचेतन भी कहा गया है। और इसमें पांच भेद होते हैं। इसके पांच भेद कौन कौन से होते हैं वो देखिएगा, जैसे आपका काल, आकाश, पुद्गल, धर्म और अधर्म। तो काल किसे कहेंगे? भिन्न भिन्न क्षणों में वर्तमान का रहना काल कहलाता है। काल मतलब समय हो गया। तो भिन्न भिन्न क्षण होते हैं, जैसे भाई जैसे एक मिनट पहले कोई भी घटना घटी तो वो समय तो था ही, काल था वो। तो भिन्न भिन्न क्षणों में वर्तमान का रहना ही क्या कहलाता है? काल का काल कहलाता है। जैसे फिर दूसरा है आकाश। आकाश अनंत है, इसके भी दो भाग हैं, लोकाकाश जहाँ पे गति संभव हो तथा अलोकाकाश जहाँ पे गति संभव नहीं हो। फिर आता आपका पुद्गल। स्पर्श, रूप, रस तथा गंध से मुक्त माना गया है पुद्गल। जड़ तत्व को ही क्या कहते हैं? पुद्गल कहते हैं, जो नित्य होते हैं, जिससे अनुभव की सभी वस्तुएं बनी होती हैं। फिर आता आपका धर्म। तो इस तत्व के कारण गति संभव है। धर्म जो तत्व है इसके कारण क्या गति संभव होती है? जैसे मछली का पानी में तैरना, मछली है वो पानी में तैर रही है, यहाँ पर हम देख सकते हैं कि मछली पानी में तैरती है, जबकि पानी उसको तैरना नहीं सिखाता, नहीं सिखाता ना, जबकि मछली वहाँ पे तैर रही है। फिर आता आपका जैसे अधर्म। तो अधर्म का अर्थ है स्थिरता। द्रव्यों को रखने में अधर्म को सहायक माना गया है। जैसे जल स्थिर है लेकिन मछली के लिए जल आवश्यक है, अतः यहाँ पर मछली का जल में तैरना धर्म है तथा जल यहाँ पर क्या हो गया? अधर्म हो गया, जो संसार के लिए दोनों ही तत्व आवश्यक हैं। तो धर्म और अधर्म, धर्म क्या हुआ? मछली का काम कि मुझे तो तैरना है, और अधर्म स्थिरता पानी की, भाई वो पानी स्थिर रहेगा तो ये मछली उसमें तैर पाएगी। तो संसार के लिए दोनों ही तत्व आवश्यक हैं। तो धन्यवाद। हमने यहाँ पर जैन धर्म से संबंधित जो छह द्रव्य हैं उनके बारे में पढ़ा, और जैन धर्म के बारे में और नई जानकारी प्राप्त करने के लिए वो WhatsApp पे हमारे ब्रॉडकास्ट चैनल से जुड़ें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको इतिहास से संबंधित नई नई जानकारी प्राप्त हो सके।